Hello friends, welcome to PPStudypoint। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आप सबों को पता है कि class_11th का एग्ज़ाम होने वाला है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए history यानी कि इतिहास का एक महत्वपूर्ण वीडियो VVI importantquestions का वीडियो लाया गया है। तो इसमें टोटल 40 क्वेश्चन है, इसको आप लोग बहुत आराम से देखें। बहुत ज़्यादा संभावना है कि क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएंगे, इसलिए आप चालीसों क्वेश्चन को बहुत आराम से देखते चलें। तो चलिए हम लोग देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। पहला क्वेश्चन फ्रेंड्स कि on the origin of species नामक पुस्तक किसने लिखी। तो जहाँ पे स्पेसीज आ जाएगा आपको ध्यान में रखना है कि वहाँ पे डार्विन जी आएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, चार्ल्स डार्विन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या बोल रहा है फ्रेंड्स कि मानव ने आग पर पकाकर मिट्टी के बर्तन बनाना कब आरंभ किया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नव पाषाण काल में। कब? नव पाषाण काल में, ठीक है। और इसी काल में खेती, आवास और अगर पशु का बात करें तो कुत्ता पहला पशु था पालन में, और फिर पहिया, इसी में सब हुआ था, ठीक है, नव पाषाण काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या बोल रहा है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 3 हमारा कि आधुनिक मानव, आधुनिक मानव के साक्ष्य अफ्रीका के किस स्थान पर मिले हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इथोपिया, आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 कि आग का प्रयोग सर्वप्रथम किस मानव द्वारा किया गया। ये क्वेश्चन नहीं के बराबर पूछेगा, बट फिर भी आप लोग जान जाइए कि अगर बाय मिस्टेक अगर पूछ दे कि आग का प्रयोग सर्वप्रथम किस मानव द्वारा किया गया, तो ये हो जाएगा हमारा नियंड स्थल, ठीक है, option number D correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, VVI question है ये, कि मेसोपोटामिया सभ्यता के लोगों की लिपि क्या थी। तो मेसोपोटामिया सभ्यता के लोगों का जो लिपि था वो था किलाक्षर लिपि। यहाँ पे लिखा हुआ किलाकट लिपि, या थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो सकता है, या अगर ये भी लिखा हुआ मिले किलाकट तो आपको ध्यान में रखना है, वैसे किलाक्षर लिपि होगा, ठीक है, यानी कि 5 का option number B correct answer होगा। क्वेश्चन नंबर 6 से देखते हैं हम लोग क्या बोल रहा है फ्रेंड्स कि मेसोपोटामिया का समाज कितने वर्गों में विभक्त था। तो ये जो है वो 3 वर्गों में विभक्त था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पीली नदी किसे कहते हैं। पीली नदी किसे कहा जाता है? तो हाँ वांगहो को, वांगहो, वांगहो ऐसे लिखा था ये, ऐसे करके ऐसे वांगहो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या मिला जुला लग रहा है, तो हांगहो, ऑप्शन नंबर ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8 क्या बोल रहा है कि सर्वप्रथम पहिया यानी कि चाक का आविष्कार हुआ तो ये सर्वप्रथम कहाँ आविष्कार हुआ था? मेसोपोटामिया में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है फ्रेंड्स कि वह कौन सा प्राचीन साम्राज्य था जो तीन महादेशों महाद्वीपों में फैला हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रोमन साम्राज्य, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा कि अशोक के अभिलेख, अशोक के अभिलेख में किस भाषा का प्रयोग हुआ था? किस भाषा का प्रयोग हुआ था? तो ये हुआ था अरामेइक भाषा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या बोल रहा है फ्रेंड्स कि दुनिया की सबसे बड़ी या फिर लंबी नदी कौन सी है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नील नदी, नाइल नदी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये आप सभी को पता होगा नील नदी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा कि रोम की आरंभिक निवासी किस प्रजाति के थे? तो ये थे ईट्रेस्केस, ठीक है। तो इससे मिला जुला यहाँ पे कौन सा है, यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एट यूस्कन हो जाएगा, ठीक है, option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या बोल रहा है कि सबसे प्राचीन संपूर्ण कुरान कौन सी शताब्दी का है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नौवीं शताब्दी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या बोल रहा है कि कबीले का नेता क्या कहलाता है? तो वैसे आमतौर पर तो कबीले का नेता मुखिया कहलाता है या फिर सरदार कहलाता है, लेकिन यहाँ जो ऑप्शन दिए गए हैं अगर इसके अनुसार हम लोग बात करें तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ये शेख, ठीक है। शेख इसको अरब में बोला जाता है, है ना, कि अरब में जो है वो कबीले के नेता को शेख बोला जाता है, है ना। तो इसको आपको ध्यान में रखना है, ऑप्शन नंबर ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है फ्रेंड्स कि इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? तो ये आप सभी जानते हैं हजरत मोहम्मद, ऑप्शन नंबर ये करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारा कि इस्लाम धर्म की स्थापना कहाँ हुई? ये भी आप सबों को पता होगा कि मक्का में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या बोल रहा है कि चंगेज खान की मृत्यु के समय उसकी आयु, उसकी आयु कितनी थी? तो ये बहत्तर वर्ष का था चंगेज खान। क्वेश्चन नंबर अठारह देख रहे हैं हम लोग, क्या बोल रहा है कि बाबर द्वारा भारत में मुगल साम्राज्य की नींव कब रखी गई? ये क्वेश्चन आप सभी को पता होगा, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, ठीक है। इब्राहिम लोदी साथ लड़ लो ना बाबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा फ्रेंड्स कि आधुनिक चीन के संस्थापक माने जाते हैं, तो ये किसे माना जाता है? तो सनायत सेन को, ठीक है, option number B correct answer हो जाएगा। Next question, question number twenty number क्या बोल रहा है कि चीन में युआन राजवंश का अंत कब हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ये हुआ था तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या बोल रहा है कि भारत की खोज किस वर्ष की गई? बताइए भारत की खोज किस वर्ष की गई? तो ये चौदह सौ अंठानवे में है ना, वास्को डी गामा द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या बोल रहा है कि पादुआ विश्वविद्यालय किस देश में है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D Italy. Next question देखते हैं, ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि यूरोप में किस वर्ष भीषण अकाल पड़ा था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तेरह सौ पंद्रह से तेरह सौ सतहत्तर के बीच में, यानी कि option number D correct answer हो जाएगा। Next question, question number twenty four कि फ्रांस में समाज के प्रथम वर्ग में कौन आते थे? हाँ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये पादरी लोग जो हैं वे प्रथम वर्ग में आते थे, ठीक है। <coughs> Next question twenty five number question क्या बोल रहा है कि फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी? ये भी क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सत्रह सौ नवासी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या बोल रहा है कि कागज़ का आविष्कार सर्वप्रथम किस देश में हुआ? ये क्वेश्चन भी बार बार पूछा जाता है और इसका आंसर आप सभी जानते भी हैं, ठीक है। Option number D correct answer हो जाएगा China. Next question twenty seven number क्या बोल रहा है कि कोलंबस ने स्पेन का झंडा कहाँ गाड़ा था? तो फ्रेंड्स देखिए इसका आंसर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, अमेरिका के जो बहामा द्वीप समूह है उस पर ये अपना झंडा जो है स्पेन वाला वो गाड़ा था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी एट नंबर की वास्को डी गामा कहाँ का निवासी था? तो ये था कहाँ का है बता दीजिए जल्दी से, पुर्तगाल का। Option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है फ्रेंड्स कि कोलंबस किस देश का नागरिक था? कोलंबस पूछेगा कि कहाँ का निवासी था तो पुर्तगाल का निवासी था, ये आप सभी जानते हैं। अब पूछेगा कोलंबस किस देश का नागरिक था तो ये हो जाएगा इटली का, ठीक है, जिनेवा इटली का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नंबर कि भारत की खोज किसने की? तो भारत का खोज, एक सेकेंड, हाँ ये वास्को डी गामा कहाँ का निवासी था? पुर्तगाल का। और कोलंबस किस देश का नागरिक था? तो ये जिनेवा इटली का है। इसको एकदम कंफ्यूज नहीं होना है। कोलंबस ये अमेरिका और ये वास्को डी गामा भारत। जैसे यहाँ बोला कि भारत के खोज किसने किया, तो भारत का खोज कौन किया है बताओ, तो तीस का हमारा बी हो जाएगा answer Vasco da Gama. Next question देखते हैं थर्टी वन नंबर क्या बोल रहा है फ्रेंड्स कि पुर्तगाल के किस राजकुमार को नाविक कहा जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा option number B Henry. Next question देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कि सर्वप्रथम भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर हो जाएगा हमारा Thomas Newcomen, option number B correct answer. Next question thirty three number क्या बोलता है कि औद्योगिक क्रांति किस सदी में हुई? ये भी इंपॉर्टेंट VVI question है एकदम। तो यहाँ इसको एक लाइन मतलब थोड़ा सा और भी बढ़ा के ऐसे लिखा हुआ रह सकता है, या फिर इतना ही से आप समझिए कि औद्योगिक क्रांति किस सदी में हुई, तो अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध है ना, और उन्नीसवीं सदी के पूर्व में।
है ना, ये आपको ध्यान में रखना है, पूर्वार्ध ऐसे लिखा हुआ रह सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि औद्योगिक क्रांति के पश्चात आने वाली नई आर्थिक व्यवस्था कहलाती थी या कहलाती है, क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है श्रम संघ, ठीक है। औद्योगिक क्रांति के पश्चात आने वाली नई आर्थिक व्यवस्था श्रम संघ। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव हम लोग देखते हैं। सिडनी कहाँ स्थित है? तो सिडनी कहाँ स्थित है फ्रेंड? तो ये है सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। सिडनी में होता है ना मैच, सिडनी में क्या बोलते हैं उसको, स्टेडियम है। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है फ्रेंड्स कि ऑस्ट्रेलिया के बीच की भूमि कैसी है? बीच की भूमि कैसी है, मतलब ऑस्ट्रेलिया की भूमि कैसी है, कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन है। तो ये मरुस्थल वाला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या बोल रहा है कि उपनिवेश स्थापित करने वालों को क्या कहा जाता है? तो ये सेटलर कहा जाता है। Option number B correct answer हो जाएगा। Option question number thirty eight है फ्रेंड्स कि कनाडा इंडियन एक्ट कब बना? तो ये बना था अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में। Option number B correct answer हो जाएगा। Thirty thirty nine number question है हमारा कि चीन किस महादेश में स्थित है? बताइए तो चीन किस महादेश में स्थित है? तो ये आप सभी का पता है कि उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका अरे गलत बात, ये आंसर नहीं है। दक्षिण अमेरिका नहीं है, यूरोप भी नहीं बाबू, कौन सा हो जाएगा हमारा आंसर? एशिया हो जाएगा, ठीक है, जिसमें हम लोग रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टी नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि जापान में पहली बार महिलाओं ने कब मतदान किया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में, ठीक है। चलिए तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने टोटल फोर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लिए हैं। आप एक बार और इसको रिपीट करके देख सकते हैं ताकि एग्जाम में आए तो आप डायरेक्ट क्लिक यानी कि डायरेक्ट टिक करके आ सकते हैं, है ना। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।